नमस्कार दोस्तों, मैं हूं देवांग और cyber world में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम burp suite के बारे में और नया कुछ सीखने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारी चैनल पर नए हैं तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके बाजू में दिए गए बेल आइकन को दबा के ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि ऐसी ही cyber crime, ethical hacking, cyber security की Videos आप तक पहुंचती रहे और आप ऐसे ही bug bounty, ethical hacking सीखते रहें। तो चलिए चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर और सीखते हैं आज के वीडियो को।
तो चलिए दोस्तों, आ चुके हैं हम अपने लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर फिर से एक और बार, और आज के वीडियो में हम burp suite के और नए tabs कुछ सीखने वाले हैं और नए टूल्स जो हैं वो सीखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने अपना burp suite open कर लिया है। ये देखिए मैं यहाँ पे burp suite के डैशबोर्ड पे हूँ और यहाँ पे मैंने कुछ रिक्वेस्ट भी कैप्चर करके रखी हैं। ये सारी चीज़ें मैंने कंप्लीट करके रखी है। और इस बार जो कि हम तीन टैब सीखने वाले हैं उनका नाम मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहला है एक्सटेंडर, उसके बाद है प्रोजेक्ट ऑप्शन और तीसरा है यूज़र ऑप्शन। तो ये तीन टैब हम इस बार सीखने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं एक्सटेंडर से। तो यहाँ पे सबसे पहला हमारा टैब है एक्सटेंडर, जिसका यूज़ है आप अगर burp suite के अंदर अपना कोई भी एक्सटेंशन यूज़ करना चाहते हैं, ठीक है, कस्टमाइज एक्सटेंशन अगर आप burp suite के अंदर अपना बनाया हुआ या फिर burp suite के स्टोर से डाउनलोड किया हुआ, इंस्टॉल किया हुआ एक्सटेंशन अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो उसे इस एक्सटेंडर टैब की या एक्सटेंडर टूल की मदद से आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे एक्सटेंशन का मतलब क्या होता है? एक्सटेंशन का मतलब होता है कि एक थर्ड पार्टी छोटा सा स्क्रिप्ट या फिर छोटा सा एक टूल होगा जो आप यूज़ कर सकते हैं burp suite के अंदर burp suite को यूज़ करते वक्त, ठीक है। मान लीजिए मैंने एक एग्जांपल के तौर पर मैं अगर आपको बताऊं तो मैंने दो तीन एक्सटेंशंस इंस्टॉल करके रखे हैं। ये देखिए, एक है बाईपास वेफ वाला एक्सटेंशन है, ठीक है, एक एक है शेल वाला एक्सटेंशन है। तो ये दो, ये एक जेसन वेब टोकन वाला एक्सटेंशन है। ये दो तीन एक्सटेंशंस मैंने डाउनलोड करके burp suite की जो स्टोर है वहाँ से मैंने डाउनलोड करके इंस्टॉल करके रखे हैं। इनका यूज़ हम कर सकते हैं। मान लीजिए जेसन वेब टोकन का यूज़ हम कर सकते हैं जेसन वेब टोकन को डिकोड करने के लिए कि जेसन वेब टोकन में क्या वैल्यूज़ पास हो रही है उनको समझने के लिए इस जेसन वेब टोकन एक्सटेंशन का यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद बाईपास वेब का यूज़ कर सकते हैं हम, वेब एप्लीकेशन फायरवॉल जो कि किसी वेबसाइट के आगे वेबसाइट ओनर ने लगाया हुआ होता है, उसे अगर हमें बाईपास करना है तो उसकी सेटिंग हम यहाँ पे करके बाईपास वेब का यूज़ करके, ये जो एक्सटेंशन है बाईपास वेब उसका यूज़ करके हम जो वेब एप्लीकेशन फायरवॉल है वेबसाइट के आगे लगी हुई उसे बाईपास कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारे एक्सटेंशंस आप यूज़ कर सकते हैं। एक्सटेंशन का ये जो हमारा एक्सटेंडेड टैब है वहाँ से जाके यहाँ पे सबसे पहला जो एक्सटेंशन के अंदर टैब है वो एक्सटेंशंस हैं, जो कुछ इंस्टॉल आपने करके रखे होंगे एक्सटेंशंस। जैसे कि मैंने ये देखिए जेसन वेब टोकन है, attacker, JSON web token attacker है, ठीक है, बाईपास वेब है, सीएमएस स्कैनर है, ये सारे एक्सटेंशंस मैंने इंस्टॉल करके रखे हैं तो मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। उसके बाद अगर आपको कोई अपना कस्टमाइज एक्सटेंशन ऐड करना है तो वो आप यहाँ से कर सकते हैं। आपकी जावा स्क्रिप्ट फाइल होगी या फिर जावा फाइल होगी, वो आप यहाँ से सिलेक्ट कीजिए जो आपने बनाई होगी या फिर आपने कहीं से डाउनलोड की होगी एक्सटेंशन की फाइल, वो आप जा, जावा फाइल यहाँ पे इंपोर्ट कीजिए और आपका एक्सटेंशन यहाँ पे ऐड हो जाएगा, उसे आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद मान लीजिए आपको किसी एक्सटेंशन को रिमूव करना है तो यहाँ से आप रिमूव कर सकते हैं। उसकी पोजीशन अप डाउन करनी है, मान लीजिए इसकी पोजीशन मुझे अप करनी है तो अप कर सकता हूँ मैं, डाउन करनी है तो डाउन कर सकता हूँ। ये सारी चीज़ें मैं यहाँ से कर सकता हूँ, ठीक है। उसके बाद मान लीजिए मुझे किसी जो एक्सटेंशन है उसकी डिटेल जाननी है तो ये देखिए मुझे, मैं अगर एक्सटेंशन सिलेक्ट करता हूँ तो मुझे यहाँ पे इसकी डिटेल मिल मिल रही है, ठीक है। फाइल नेम कौन सा है, एक्सटेंशन का टाइप क्या है, जावा मेथड कौन सा यूज़ हो रहा है, ठीक है, लिसनर कितने हैं उसके, ये सारी चीज़ें पता चल रही है। उस रिक्वेस्ट का पर्टिकुलर जिस पे मैंने एक्सटेंशन लगाया होगा उसका आउटपुट क्या आ रहा है, कुछ एरर आ रहा है कि नहीं, ये सारी चीज़ें मुझे यहाँ से नीचे तीन जो टैब दिए हैं डिटेल्स, आउटपुट और एरर्स, उससे पता चल सकती है, ठीक है। अब ये एक्सटेंशन मैंने जैसे कि आपको बताया, आप अपने खुद बना के भी इसमें आ, लोड करवा सकते हैं या फिर आ, जो burp suite का बी ऐप स्टोर है वहाँ से भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे ये सारे एक्सटेंशन, बहुत सारे एक्सटेंशन यहाँ पे दिए गए हैं, कुछ पेड है, ठीक है। ये देखिए आपको प्रो दिख रहा है, वो आ, कुछ प्रो वर्जन के एक्सटेंशन है, यानी कि पेड है, उसे आपको पे करके आ, उसे यूज़ करना पड़ेगा। बाकी बहुत सारे फ्री भी हैं, उनका आप यूज़ कर सकते हैं। और उनको जानना है तो आप पर्टिकुलर एक्सटेंशन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि आ, क्या एक्सटेंशन का यूज़ है। देखिए जै, जैसे कि मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया है 403 बाईपासर, ये एक एक्सटेंशन है जो कि आप यूज़ कर सकते हैं। 403 कोई रिस्पॉन्स कोड आ रहा है तो उसे आप बाईपास करने के लिए इस एक्सटेंशन का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको इसको इंस्टॉल करना है तो उससे इससे इसके लिए पहले आपको जेथन डाउनलोड करना होगा और उसके बाद आप इस एक्सटेंशन को इंस्टॉल कर पाएंगे, ठीक है। उसके बाद एक्टिव स्कैन प्लस प्लस आपको यूज़ करना है तो कर सकते हैं। उसके बाद एडिशनल CSRF check आपको करना है तो कर सकते हैं, ठीक है। ये सारे बहुत सारे एक्सटेंशन हैं, उसके बारे में जानिए। जो कुछ भी आपको एक्सटेंशन लग रहा है कि वो यूज़फुल है, आप उसे इंस्टॉल करके यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये एक बहुत ही अच्छा एक फीचर है burp suite का जिसको आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। बग पीओसी का जो एक्सटेंशन है अगर आपको यूज़ करना है, आपने बग तो फाइंड कर लिया लेकिन आपको उसका पीओसी कैसे देना है वो आप नहीं जानते हैं, पीओसी बनाना आपको ठीक से नहीं आता है, तो ये बग, बग पीओसी का यूज़ करके आप पीओसी बना सकते हैं। पीओसी यानी कि प्रूफ ऑफ कंसेप्ट बना सकते हैं और उसे जिस भी वेबसाइट को आप बग रिपोर्ट कर रहे हैं वहाँ पे सबमिट कर सकते हैं। ये देखिए, आपको यहाँ पे अगर इंस्टॉल करना है ये एक्सटेंशन तो सिंपली इंस्टॉल बटन पे क्लिक कीजिए और ये आपका एक्सटेंशन यहाँ पे इंस्टॉल हो जाएगा। ये देखिए, अगर हम एक एक्सटेंशन की लिस्ट में आते हैं तो ये देखिए यहाँ पे बग पीओसी नाम का एक्सटेंशन हमें ये दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा एक्सटेंशन सक्सेसफुली सबमिट या फिर इंस्टॉल हो चुका है। यहाँ पे इसका हमें जो भी डिस्क्रिप्शन है वो भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है, तो आप उसके हिसाब से पढ़िए और कौन-कौन से एक्सटेंशन आप यूज़ करना चाहते हैं वो यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, जो भी एक्सटेंशंस मैंने इंस्टॉल किए हैं वो सारे यहाँ पे मुझे टिक मार्क करके दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। ये देखिए, इतने सारे एक्सटेंशंस मैंने इंस्टॉल करके रखे हुए हैं। तो ये एक्सटेंशंस ऐसे ऐड होते हैं और इनका यूज़ क्या होता है वो भी मैंने आपको बता दिया। हर एक एक्सटेंशन का यूज़, जो भी एक्सटेंशन आप यूज़ करेंगे उसके हिसाब से अलग-अलग होगा। उसके बाद आपको एपीआईस एक्सटेंशन आपको यूज़ करने हैं तो वो भी कर सकते हैं। ये यहाँ पे एपीआई एक्सटेंशन की भी लिस्ट दी हुई है तो उसे भी आप यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है you can use the Burp extender APIs to create your own extension to customize the Burp behaviour, ठीक है। इन एपीआईज का यूज़ करके आप अपने कस्टम एक्सटेंशंस भी बना सकते हैं और उसे burp suite को कस्टमाइज करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। आपको अगर इंटरफेस फाइल सेव करनी है, जावा डॉक फाइल सेव करनी है, तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ से कर सकते हैं। आप एक और चीज़ मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ कि आपको मैनुअल कुछ एक्सटेंशन इंस्टॉल करना है या फिर इस लिस्ट को रिफ्रेश करना है तो कर सकते हैं। मैनुअल अगर आपको कोई एक्सटेंशन इंस्टॉल करना है तो यहाँ पे जाइए, आपको ये इंटरफेस दिखेगा, वहाँ पे जाके आप अपना एक्सटेंशन का जावा फाइल जो भी होगा वो सिलेक्ट कीजिए और यहाँ पे सिंपली ओपन कर दीजिए तो आपका एक्सटेंशन यहाँ से इंस्टॉल हो जाएगा, ठीक है। तो ये एक्सटेंशन का जो एक्सटेंडर टैब है उसका यूज़ यही है कि आप burp suite को कस्टमाइज करने के लिए अपने खुद के एक्सटेंशन यहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हैं या फिर burp suite के बी ऐप स्टोर में जो भी एक्सटेंशंस दिए गए हैं उन एक्सटेंशंस को यूज़ कर सकते हैं अपने प्रोजेक्ट में bug bounty के दौरान या फिर ethical hacking के दौरान, ठीक है। उसके बाद एक और ऑप्शन टैब है, इसमें सारी सेटिंग्स दी गई हैं, ठीक है। This settings control how Burp handle the extension on startup, ठीक है, कि अगर आप burp suite स्टार्ट करते हैं तो आपके एक्सटेंशंस का क्या रोल होगा, वो स्टार्ट हो जाएंगे या नहीं होंगे, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ से सेटिंग करनी है। Java environment, Python environment, Ruby environment आपको सब सेटअप करना है तो इस ऑप्शन से कर सकते हैं। मैं यहाँ पे हालांकि रिकमेंड करूँगा कि इन ऑप्शंस को ज़्यादा आप ना छेड़े, इनको बाय डिफ़ॉल्ट ही ऐसे जो है वो रहने दे।
तो ये था एक्सटेंडर टैब। इस तरीके से आप एक्सटेंडर टैब को यूज़ कर सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं और जानते हैं प्रोजेक्ट ऑप्शन के टैब के बारे में। तो यहाँ पे जब भी आप कोई प्रोजेक्ट सिलेक्ट करेंगे या फिर जब भी आप कोई प्रोजेक्ट सेव करेंगे उसके लिए आपको कुछ सेटिंग्स मिलेंगी, कुछ ऑप्शंस मिलेंगे जो आप यहाँ पे कर सकते हैं। ये देखिए प्लेटफॉर्म ऑथेंटिकेशन, यानी कि आप जो भी प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं, जिस भी वेबसाइट पे काम कर रहे हैं, उसका प्लेटफॉर्म का ऑथेंटिकेशन, यानी कि उसके वेबसाइट के अंदर लॉगिन करने के लिए जो आईडी पासवर्ड आपको चाहिए होगा, वो सारी चीज़ें आपको प्री कॉन्फ़िगर करनी है, तो वो सारी चीज़ें आप यहाँ से प्लेटफॉर्म ऑथेंटिकेशन से कर सकते हैं। उसके बाद अपस्ट्रीम प्रॉक्सी सर्वर करना है, सॉक्स प्रॉक्सी आपको सिलेक्ट करनी है, ठीक है। टाइम आउट टाइम आपको कहाँ कहीं से सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ से कर सकते हैं। ये देखिए टाइम आउट्स में लिखा हुआ है, this setting specify that the time outs to be use for the various network task value are in seconds and set option zero to leave it blank और never time out that task, ठीक है। आपको कुछ टास्क के लिए टाइम आउट टाइम सिलेक्ट करना है तो वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। होस्ट नेम रिजोल्यूशन करना है तो वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। Add entries to here, override your computers DNS resolution, ठीक है। आपको डीएनएस नेम रिजोल्यूशन चेंज करना है तो वो चीज़ आप यहाँ से कर सकते हैं। फिर आउट ऑफ स्कोप की रिक्वेस्ट जो है वो ड्रॉप हो जानी चाहिए, वो सारी चीज़ें अगर सेटिंग करनी है तो वो आप यहाँ से नीचे आउट ऑफ स्कोप वाले सेक्शन से कर सकते हैं। यहाँ पे भी मैं रिकमेंड करूँगा कि इन सेटिंग्स को ज़्यादातर ना छेड़े, इन्हें बाय डिफ़ॉल्ट जो जैसा है वैसा ही रहने दे। अगर आपको कुछ करना है और आपको लग रहा है कि मुझे कुछ करना है, आ, कुछ अलग मेरे हिसाब से मुझे सेटिंग करके चलना है, तो आप वो कर सकते हैं। उसके बाद एच टी टी पी टैब के अंदर आएंगे, वहाँ पे रीडायरेक्शंस के कुछ ऑप्शन हमें हमें दिए गए हैं, वो सारी चीज़ें आप यूज़ कर सकते हैं अगर आपको करनी है। ये देखिए यहाँ पे लिखा है, this settings control the type of redirection that Burp will understand in the situation where it is confused in the following redirection, ठीक है। अगर कोई रीडायरेक्शन आता है और अगर burp suite burp suite confuse हो जाता है, अगर कोई रीडायरेक्शन आता है वेबसाइट के अंदर और अगर burp suite कंफ्यूज हो जाता है तो वो क्या करेगा, आपने यहाँ पे जो सेटिंग की होगी उसके हिसाब से रीडायरेक्शन ले लेगा, ठीक है। ये देखिए three access status code with the location header, ये आपने अगर ऑन रखा है तो वो थ्री एक्सेस कोड वाला जो भी रिस्पॉन्स आएगा उसको रीडायरेक्ट करेगा। उसके बाद referer header, meta referer header, ये सारी चीज़ें वो सेटिंग कर सकते हैं आप और उसे यूज़ कर सकते हैं रीडायरेक्शन के दौरान। उसके बाद स्ट्रीमिंग रिस्पॉन्स वाला जो सेक्शन है वहाँ पे भी आप अपनी जो भी सेटिंग्स करनी है वो कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद स्टेटस कोड हंड्रेड अगर आता है तो उसके लिए आपको क्या सेटिंग करनी है वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। ये देखिए, this settings control the way Burp handle the response of status code hundred. अगर हंड्रेड स्टेटस कोड वाला कोई रिस्पॉन्स आता है तो उसे आपको कैसे हैंडल करना है burp suite के द्वारा, वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है।
और उसके बाद एच टी टी पी टू का रिस्पॉन्स अगर आपको आता है, ठीक है, तो वो आप कैसे burp suite के थ्रू हैंडल करेंगे, वो सारी चीज़ें यहाँ पे करें, सेटिंग कर सकते हैं। मैं आपको रिकमेंड करूँगा यहाँ पे भी आप कुछ भी ना छेड़ें, प्रोजेक्ट ऑप्शन में ज़्यादा कुछ छेड़ने लायक है नहीं, तो आप यहाँ पे इन सारी चीज़ों को ना छेड़े और डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स ही सारी रहने दे। टी एल एस नेगोशिएशन आपको करना है वो कर सकते हैं, client T L S certificate, server T L S certificate आपको इंस्टॉल करने हैं वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। फिर सेशन मैनेजमेंट आपको करना है, सेशन हैंडल करने के लिए कोई रूल्स सेटअप करने हैं वो यहाँ से आप कर सकते हैं। ऐड पे क्लिक कीजिए, आपके रूल का नाम दीजिए, रूल को सेटअप कीजिए। यहाँ पे ये देखिए use cookies from the session handling cookies jar, ठीक है, check the session is valid और नॉट, फिर रन माइक्रो मैक्रो, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ से अगर रूल बनाने हैं तो रूल बना सकते हैं और उसे यूज़ कर सकते हैं उन रूल्स को आपके सेशन को मैनेज करने के लिए, ठीक है। उसके बाद आपका जो कुकी जार होगा उसमें क्या-क्या चीज़ें आप इंक्लूड करना चाहते हैं, इंट्रूडर्स को, प्रॉक्सी टैब को, रिपीटर, एक्सटेंडर, कौन कौन से टैब को इंक्लूड करना चाहते हैं वो सारी चीज़ें आप यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए Burp Suite maintain a cookie jar that stores all the cookies issued by the visited website, ठीक है। तो आप जो भी वेबसाइट यानी कि विजिट कर रहे हैं उनमें जो भी कुकीज़ जो सर्वर सेंड कर रहा है वो सारा जो burp suite है वो कुकी जार में स्टोर करता है और कुकी जार इन सारे टैब में से कोई भी टैब का आप यूज़ कर सकते हैं। आपको प्रॉक्सी टैब का यूज़ करना है, इंट्रूडर टैब का यूज़ करना है, स्कैनर का यूज़ करना है, ठीक है। तो वहाँ से आप कुकी जार यूज़ कर सकते हैं और उन कुकीज़ को यूज़ कर सकते हैं अपने प्रोजेक्ट के दौरान बग को फाइंड करने के लिए, ठीक है। उसके बाद आपको कोई मैक्रो सेट करना है जो कि रन होता रहे C S R F token find करने के लिए, या फिर ऐसी कोई C S R F vulnerability find करने के लिए अगर आपको कोई मैक्रोस रन करने हैं उसको आप ऐड करवा सकते हैं। यहाँ से अपना खुद का मैक्रो बनाइए और उसे बार-बार आप अगर आपको रन करवाना है मैन्युअली, उसे कुछ नहीं करना है, ऑटोमेटिक रन होता रहे ऐसा कुछ चाहिए आपको, तो आप यहाँ से सिलेक्ट करके कर सकते हैं, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे आपको कॉन्फ़िगर आइटम का ऑप्शन मिल रहा है, move up down remove item का ऑप्शन मिल रहा है, तो आप यहाँ से मैक्रो को भी कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। उसके बाद मिसेलनियस में आ जाते हैं, तो यहाँ पे आप कोई टास्क शेड्यूल करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, ठीक है। Burp suite आपको ये ऑप्शन भी देता है कि अगर आपको कोई टास्क पर्टिकुलर टाइम पे शेड्यूल करना है तो वो भी आप कर सकते हैं, ठीक है। बर्प कोलैबोरेटर सर्वर, जी हाँ, ये एक बहुत ही बढ़िया टॉपिक है। Burp suite का बर्प कोलैबोरेटर एक खुद आपको सर्वर देता है, ठीक है। पोर्टस्विगर जो वेबसाइट है या फिर जो कंपनी है वो आपको एक कोलैबोरेटर सर्वर देती है जिसका यूज़ करके आप कोई सर्वर से रिलेटेड वल्नरेबिलिटीज है, जैसे कि सी एस आर एफ हो गया, एस एस आर एफ हो गया, ऐसी वल्नरेबिलिटीज जहाँ पे आपको कोई थर्ड पार्टी सर्वर का यूज़ करना पड़े, उन सर्वर को यूज़ करने के लिए आप बर्प कोलैबोरेटर सर्वर का यूज़ कर सकते हैं, जो कि Burp Suite जो पोर्टस्विगर वेबसाइट है वो आपको फ्री में देती है। और अगर आपको burp suite का कोलैबोरेटर सर्वर यूज़ नहीं करना है, आपको खुद का अगर सर्वर बनाना है और उसे यूज़ करना है तो वो भी आप चीज़ यहाँ से कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं, use default collaborator server, don't use Burp collaborator server और यूज़ प्राइवेट कोलैबोरेटर सर्वर। आप अपना खुद का प्राइवेट सर्वर भी बना के इसके अंदर यूज़ कर सकते हैं as a collaborator server. Collaborator servers होते हैं, यानी कि आपका जो पर्टिकुलर सर्वर होता है वो आप यूज़ कर सकते हैं कुछ तरह की, की वल्नरेबिलिटीज़ को फाइंड करने के लिए। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि आप इसे C S R F, S S R F जैसी वल्नरेबिलिटीज़ फाइंड करने के लिए यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। फिर लॉगिंग के भी आपको यहाँ पे ऑप्शंस दिए गए हैं। ये देखिए ऑल टूल्स की लॉगिंग करनी है, रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स की लॉगिंग करनी है, या फिर कोई पर्टिकुलर टूल की, यानी कि प्रॉक्सी का, स्कैनर का, इंट्रूडर का, किस चीज़ का आपको रिक्वेस्ट और रिस्पॉन्स का लॉगिंग करना है वो आप यहाँ से पर्टिकुलरली सिलेक्ट करके उसे सिलेक्ट और एनेबल डिसेबल कर सकते हैं, ठीक है। और एम्बेडेड ब्राउज़र भी आपको यहाँ पे मिल जाता है ऑप्शन कि आपको एम्बेडेड ब्राउज़र यूज़ कैसे करना है। देखिए allows the embedded browser to run without a sandbox, ये आप सिलेक्ट कर सकते हैं, और stop the embedded browser using GPU. तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ से ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। इस बर्प कोलैबोरेटर सर्वर के बारे में एक सेपरेट सा वीडियो बनाया जा सकता है। अगर आप मुझे इस नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करेंगे तो मैं आपको बर्प कोलैबोरेटर के बारे में एक सेपरेट वीडियो बना के दे दूंगा कि बर्प कोलैबोरेटर सर्वर क्या होता है, उसे आप कैसे यूज़ कर सकते हैं। ये सारा चीज़ आपको मैं डिटेल में समझा दूंगा एक सेपरेट वीडियो में, लेकिन आपको नीचे उसके लिए बहुत सारा कमेंट करना पड़ेगा। मुझे मुझे क्रेविंग दिखनी चाहिए कि आपको बर्प कोलैबोरेटर सर्वर के बारे में कुछ सीखना है। अगर आपके बहुत सारे कमेंट्स आते हैं तो मैं आपको इसके लिए एक पूरा वीडियो बना के दे दूंगा, ठीक है। और अब आज के वीडियो के लास्ट ऑप्शन की तरफ आ जाते हैं, यूज़र ऑप्शन नाम का जो टैब है उसके बारे में। जैसे कि हमें प्रोजेक्ट ऑप्शन का टैब मिल रहा है, वैसे ही सेम हमें यूज़र ऑप्शन का भी मिल रहा है। जो आप यूज़र बना रहे हैं या फिर जिस यूज़र से आप यूज़ कर रहे हैं उसके बारे में ये सारी चीज़ें आप कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। ये देखिए सॉक्स प्रॉक्सी कॉन्फ़िगर कर सकते हैं, अपस्ट्रीम प्रॉक्सी सर्वर कॉन्फ़िगर कर सकते हैं, प्लेटफॉर्म ऑथेंटिकेशन, कोई सर्वर के ऊपर आप ऑथेंटिकेट करने का ट्राई करेंगे अपने bug bounty के दौरान तो उस पर ऑथेंटिकेट करने के लिए जो आपको सेटिंग करनी है, ये देखिए आपको यहाँ पे डेस्टिनेशन होस्ट डालना है, ठीक है। ऑथेंटिकेशन टाइप आप कैसा ऑथेंटिकेशन करना चाहते हैं वो डालना है। आपको अपना यूज़र नेम पासवर्ड जो आपको जिससे लॉगिन करवाना है वो करना है, और उसके बाद डोमेन और होस्ट नेम डालना है। तो आप इन पासवर्ड, यूज़र नेम पासवर्ड से आप ऑथेंटिकेट हो जाएंगे, और उसके बाद ऑथेंटिकेशन के बाद जो भी प्रोफाइल के अंदर जो भी सारे पेजेस आपको मिलेंगे उन सारे पेजेस का भी स्कैनिंग होता रहेगा। मान लीजिए आप एक वेबसाइट पे हैं जहाँ पे ऑथेंटिकेशन लगता है, जहाँ पे आपको लॉगिन करना है, उसके बाद बहुत सारे फंक्शंस, बहुत सारे फीचर्स आपको उस वेबसाइट के यूज़ करने मिल रहे हैं, तो ऐसी वेबसाइट के अंदर अगर आप बिना लॉगिन के ही बग फाइंड करने जाएंगे तो बहुत सारी पेजेस आपको नहीं मिलेंगे, बहुत सारे पैरामीटर्स आप मिस कर जाएंगे। तो ऐसी सिचुएशन में आपको पर्टिकुलर वेबसाइट के ऊपर एक यूज़र बनाना होगा, लॉगिन करना होगा, उसके बाद अंदर जाके प्रोफाइल में जाके बहुत सारे पेजेस मिलेंगे, उनको स्कैन करना होगा ताकि आपका जो स्कोप है वो बढ़ जाए और आपका वल्नरेबिलिटी मिलने का चांसेस भी बढ़ जाए। तो इस सिचुएशन में आप इस प्लेटफॉर्म ऑथेंटिकेशन का यूज़ कर सकते हैं और एक बार प्लेटफॉर्म ऑथेंटिकेशन के आईडी पासवर्ड डाल के उसमें हमेशा लॉगिन कर, burp suite लॉगिन करेगा और उसके बाद अंदर जो भी पेजेस आपको मिलेंगे, burp suite को मिलेंगे, वो सारे पेजेस को यूज़ करके वो वहाँ पे वल्नरेबिलिटी आप फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए वो प्लेटफॉर्म ऑथेंटिकेशन यूज़ हो, होगा। उसके बाद टीएलएस ऑप्शन में आ जाते हैं कि टीएलएस आपको सर्टिफिकेट यूज़ करना है, जावा टीएलएस ऑप्शंस आपको यूज़ करने हैं तो आप कर सकते हैं। उसके बाद डिस्प्ले ऑप्शन में कैसा इंटरफेस आपको चाहिए, देखिए फॉन्ट साइज क्या चाहिए, थीम लाइट चाहिए या डार्क, अगर डार्क में सेट कर देता हूँ तो थीम डार्क हो जाएगी, ठीक है। ये देखिए मेरी थीम डार्क हो गई है, अगर मैं लाइट करता हूँ तो वापस लाइट हो जाएगी। फिर उसके बाद HTTP message display में आपको क्या सेटिंग्स करनी है, वो आ, कौन से फॉन्ट आपको रखने हैं, क्या साइज़ रखनी है, वो सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। कैरेक्टर सेट आप कौन से यूज़ करना चाहते हैं, HTML rendering आप यूज़ करना चाहते हैं या नहीं, वो सारी चीज़ें, यानी कि ये आपको आपका burp suite कैसा दिखना चाहिए, ये डिस्प्ले आप सेटिंग करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। और उसके बाद लास्ट में आता है मिसेलनियस, तो यहाँ पे मिसेलनियस सेटिंग्स भी आपको जो भी करनी है वो कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। ये देखिए हॉट कीज आपको, यानी कि शॉर्टकट कीज कोई बनानी है तो बना सकते हैं। उसके बाद ऑटोमेटिक प्रोजेक्ट बैकअप आपको करना है, ठीक है। टेम्परेरी फाइल लोकेशन आपको सिलेक्ट करके वहाँ पे सेव करना है तो कर सकते हैं। रेस्ट एपीआई का यूज़ कर रहे हैं आप तो उनके लिए कुछ सेटिंग करनी है तो आप यहाँ पे कर सकते हैं। उसके बाद प्रॉक्सी इंटरसेप्ट को आपको अगर सेटिंग करनी है, ये देखिए एनेबल इंटरसेप्ट ऑन स्टार्टअप आपने ये यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर हमेशा डिसेबल रखेंगे तो जब भी आप burp suite ओपन करेंगे तो आपको अपना प्रॉक्सी का इंटरसेप्ट जो है वो हमेशा डिसेबल मिलेगा, हम हमेशा एनेबल पे रखेंगे, ठीक है। फिर प्रॉक्सी हिस्ट्री लॉगिंग को आप कैसे सेट करना चाहते हैं, ये देखिए प्रॉम्प्ट फॉर एक्शन, ये सारी चीज़ें आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। परफॉर्मेंस फीडबैक क्या है वो आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। अपडेट, कोई burp suite का अपडेट आया है या नहीं वो देख सकते हैं। HTTP message search आपको कुछ करना है, ठीक है, उसमें सेटिंग्स रखनी है, केस सेंसिटिव रखना है, रेजेक्स रखना है, ऑटो स्क्रॉल मैच रखना है, ये सारी चीज़ें अगर आपको यहाँ से सेट करनी है तो कर सकते हैं। तो ये था यूज़र ऑप्शन टैब। आज के वीडियो में हमने तीन टैब सीखे, एक्सटेंडर, प्रोजेक्ट ऑप्शन और यूज़र ऑप्शन। तो आई होप दोस्तों कि आपको ये तीनों टैब समझ में आ गए होंगे। वैसे तो uh, आज के वीडियो में जो भी हमने कुछ सीखा उसके साथ burp suite के जो भी टूल्स हैं, जो भी टैब्स हैं, वो सारे यहाँ पे ख़त्म होते हैं। लेकिन Burp suite इतना ही नहीं है, burp suite बहुत ही बड़ा टूल और बहुत ही इन डेप्थ टूल है। इसको सीखने में अगर एडवांस लेवल में सीखना है तो हमें थोड़ा टाइम लगेगा और हम आगे Videos में भी ये जो burp suite है उसे डिटेल में सीखते रहेंगे। तो दोस्तों आज के वीडियो के लिए इतना ही रखते हैं। आई होप कि आपको ये तीन टैब एक्सटेंडर, प्रोजेक्ट ऑप्शन और यूज़र ऑप्शन समझ में आ गए होंगे। तो मिलता हूं मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में आ, किसी और नई चीज़ के साथ burp suite की। तब तक के लिए टेक केयर।
तो दोस्तों इसी के साथ आज के वीडियो में बस इतना ही रखते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में burp suite के एक और नए टॉपिक के साथ। तो दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हमारा ये वीडियो पहुंचे और वो लोग भी burp suite को सीख सके। और दोस्तों अगर आपको हमारे इस वीडियो से रिलेटेड या फिर हमारी चैनल से रिलेटेड कोई भी सवाल, कमेंट या फिर कोई भी सजेशन है आपका, तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। दोस्तों इसी के साथ मिलता हूं मैं आपसे अगले वीडियो में burp suite के एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए good bye, take care and as always be aware, connect with care.